मोटरसाइकिल की हॉर्स पावर या परफॉर्मेंस बढ़ाने के लिए सबसे आसान तरीका जो हमारे सामने आता है वो होता है aftermarket air filters का। जैसे कि k&n आता है, bmc आता है और भी तरीके के हाई परफॉर्मेंस air filters आते हैं। तो इन air filters को लगाने से मोटरसाइकिल में क्या सही में हॉर्स पावर या परफॉर्मेंस बढ़ती है या सिर्फ ये एक मार्केटिंग गिमिक है? वेलकम बैक एवरीवन, आप देख रहे हैं SR Motoworld और फिर मैं आया हूं एक नई वीडियो के साथ। और आज की इस वीडियो में मैं पूरे राज खोलने वाला हूं aftermarket air filters के बारे में। और एक बात आपको सबसे इंपॉर्टेंट वीडियो के एंड में बताऊंगा, वीडियो में बने रहिएगा कि aftermarket air filter में आपके जो k&n आते हैं, bmc आते हैं, इसमें ओरिजिनल और आपको कॉपी में कैसे डिफरेंशिएट करना है, कैसे पता लगाना है कौन सा ओरिजिनल है कौन सा कॉपी है। अब मोटरसाइकिल के जो air filters होते हैं वो तीन तरीके के आते हैं हमारे पास। पेपर air filters जैसे कि OEM यानी कि ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर्स जो कि कंपनी हमें फिट करके देती है, वो पेपर air filters रहते हैं जो कि OEMs आते हैं। उसके बाद हमारे पास देखने को मिलते हैं फैब्रिक फिल्टर्स जैसे कि कॉटन फिल्टर्स जैसे कि k&n, bmc, इनमें कॉटन फिल्टर्स रहते हैं, ये वॉशेबल रीयूजेबल फिल्टर्स रहते हैं। उसके बाद हमें देखने को मिलते हैं फोम फिल्टर्स, जो कि फोम फिल्टर्स या तो बहुत पुरानी गाड़ियों में आया करते थे और अभी जो वो यूज होते हैं वो मोटोक्रॉस व्हीकल्स में यूज होते हैं, जो जहां पर ज्यादा डस्टी एनवायरनमेंट रहता है, क्योंकि फोम जो है वो डस्ट को ईजिली वहां पर रिस्ट्रिक्ट कर लेता है इंजन के अंदर जाने से। तो ये तीन तरीके के air filters हमारे पास आते हैं। अब air filters को मोटरसाइकिल में ना मैं ना कहता हूं लंग्स, क्योंकि वो जो है मोटरसाइकिल को सांस लेने में हेल्प करते हैं। और जैसे कि हमारे पास लंग्स है, जैसे कि हम लंग्स से सांस लेते हैं, वैसे ही मोटरसाइकिल के लिए एयर फिल्टर है। अब एयर फिल्टर एक ब्लैक कलर के बॉक्स में बंद रहता है जो कि आप बरसों बरसों नहीं देखते होंगे, लेकिन एयर फिल्टर का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है, क्योंकि एयर फिल्टर जो है वो जितने भी एयर में डस्ट पार्टिकल्स हैं उनको जो है फिल्टर करके अंदर अच्छी एयर इंजन के अंदर सप्लाई करता है, और जितने अच्छे से इंजन को एयर मिलेगी उतना अच्छा इंजन परफॉर्म कर पाएगा। अब इंजन का जो पिस्टन आता है, जब वो नीचे की तरफ आता है सक्शन स्ट्रोक में, यानी कि जब वो पेट्रोल और एयर के मिक्सचर को अंदर खींचता है तो वहां पर आता है एयर फिल्टर। एयर फिल्टर अगर गंदा है तो पिस्टन को खींचने में एयर को ज्यादा पावर लगेगी, क्योंकि वहां पर जो एयर है वो रुक रही है, क्योंकि एयर फिल्टर जो है वो गंदा है तो खींचने में उसे ज्यादा पावर लगेगी, एक वैक्यूम सा जनरेट होगा और वैक्यूम जनरेट होता है वहां पर पिस्टन की वजह से। लेकिन अगर एयर फिल्टर साफ है तो वहीं ईजिली जो है एयर खिंच जाएगी, और वहीं एयर फिल्टर अगर हाई परफॉर्मेंस का डला हुआ है तो बहुत ही आसानी से एयर खिंच जाएगी और पिस्टन को ज्यादा जोर नहीं लगेगा इंजन के अंदर एयर को खींचने में। अब ये पेपर air filters जो रहते हैं, जो कि मैंने आपको बताया OEM से ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर्स, यानी कि फैक्ट्री फिटेड आपकी मोटरसाइकिल में आते हैं, ये air filters को आप क्लीन नहीं कर सकते। कंपनी इनको रिकमेंड नहीं करती है क्लीन करने को। कंपनी का कहना रहता है कि आप इसमें एयर मार लीजिए लेकिन इसको क्लीन ना करें किसी भी सॉल्वेंट से या फ्लूइड से, क्योंकि ये air filters clean होने के लिए डिजाइन नहीं है। ये पेपर air filters हैं, ये डैमेज हो जाएंगे और ये डैमेज हो गए तो अंदर जो है डस्ट पार्टिकल्स इंजन के अंदर जाने लगेंगे, जो कि इंजन को डैमेज करेंगे। डस्ट पार्टिकल्स एयर फिल्टर से जो डायरेक्ट कनेक्शन रहता है अंदर, जो थ्रॉटल बॉडी से डायरेक्ट कनेक्शन रहता है, वो सीधा इंजन के कंबशन चैम्बर में रहता है। अगर एयर फिल्टर के थ्रू कोई भी गंदगी अंदर जाती है या आप बगैर एयर फिल्टर के अपनी मोटरसाइकिल को चलाते हैं तो उसमें बहुत चांस है कि आप अपनी मोटरसाइकिल का इंजन सीज कर देंगे।
अब जितने भी air filters aftermarket आप लगाते हैं, aftermarket air filters के फायदे नुकसान के बारे में भी हम आगे बात कर रहे हैं, लेकिन इसमें नुकसान ये भी है कि इंजन सीज हो जाता है। आपको कैसे बचाना है अपने इंजन को सीज होने से, aftermarket air filter भी लगाना है, हाई परफॉर्मेंस भी इंजन को कर देना है, लेकिन इंजन को सीज होने से भी बचाना है। वो सब चीजें मैं इस वीडियो में कवर कर रहा हूं। अब ये हाई परफॉर्मेंस air filters जो रहते हैं ये मोस्टली कॉटन के फिल्टर्स रहते हैं, इसमें फैब्रिक या कॉटन का यूज किया जाता है, जो कि आप धो भी लें, जिसको आप मतलब वॉश भी कर लें ईजिली, जो भी आप उससे कर लें वो एयर फिल्टर जो है वो खराब नहीं होता है। अब हाई परफॉर्मेंस air filters जो है वो परफॉर्मेंस कैसे बढ़ाते हैं ये मैं आपको बता देता हूं। हाई परफॉर्मेंस air filter का काम ऑब्वियसली आपको पता है, जब वो हाई परफॉर्मेंस है तो वो डस्ट को भी इजीली रोक सकता है कि वो डस्ट अंदर ना अंदर भी ना जाए, और वो एयर फ्लो भी बढ़ा सकता है इंजन के अंदर। तो k&N और bmc जब आप लगाते हैं तो इंजन के अंदर एयर फ्लो बढ़ जाता है, इंजन सांस आसानी से ले सकता है। तो आप जब लद्दाख की तरफ जाएंगे या कश्मीर की तरफ जाएंगे तो वहां पर आपको थोड़ी सी सांस लेने में प्रॉब्लम होगी, तो आप क्या ब्रेथलेस फील करेंगे, आपको ब्रेथलेसनेस होने लगेगी, आपको हाँफी आने लगेगी। वैसे ही इंजन में अगर एयर फिल्टर जो है क्लॉग हो जाता है तो इंजन को भी जो है सांस लेने में तकलीफ होती है, इंजन हाँफने लगता है। और जब आप एयर फिल्टर अच्छा क्लीन कर देते हैं तो इंजन जो है आसानी से सांस लेता है, अच्छे से एफिशिएंटली कंबशन होता है, क्योंकि जितनी अच्छे से ऑक्सीजन जाएगी उतने अच्छे से ही अंदर आग जलेगी, और आग जलेगी तो फ्यूल पूरे तरीके से जो है बर्न हो पाएगा, और पूरे तरीके से बर्न होगा तो कार्बन बिल्डअप कम हो जाएगा आपके इंजन में, कार्बन कम जमेगा। उसके बाद जितना फ्यूल जल रहा है उसमें बहुत अच्छे से एफिशिएंटली इंजन जो है पावर प्रोड्यूस कर पाएगा। वरना क्या होगा कि जब कार्बन जमेगा तो मतलब कि अनबर्न्ड फ्यूल, जो फ्यूल है वो जल तो रहा है इंजन के अंदर, लेकिन पावर पूरी उससे आप खींच नहीं पा रहे हैं। तो ये चीज जब होती है जब एयर फिल्टर क्लॉग हो जाता है या स्पार्क प्लग खराब हो जाता है। तो एयर फिल्टर में जब आप k&N bmc लगाएंगे तो एयर फ्लो बढ़ जाएगा, डस्ट का भी फिल्ट्रेशन होता रहेगा और एयर फ्लो भी बढ़ जाएगा। अब k&N bmc में आपको ये फायदा मिलता है कि ये जो एयर फिल्टर्स रहते हैं ये वॉशेबल रहते हैं, life time air filter, a million mile warranty k&N इसको कहता है कि आप कितना ही लंबा चला रहे हैं, एक सवा लाख के किलोमीटर्स की वारंटी इसमें रहती है। तो उसको जो है आप वॉश कर सकते हैं, लेकिन उसके साथ आपको एक क्लीनर आता है, स्प्रे आता है, उसके साथ आपको उसमें ऑयलिंग भी करनी पड़ती है, क्योंकि वो कॉटन फिल्टर रहता है, ऑयल जो है वो बहुत बारीक डस्ट पार्टिकल्स को वहां पर रोकता है। अगर आप उस फिल्टर को खाली लगा देंगे, k&N के फिल्टर को ऑयल नहीं रखेंगे, जो नया आएगा वो ऑयल्ड आएगा, क्योंकि मैंने C B R six hundred R R में भी अपनी इंस्टॉल करा था k&N का, यामाहा आर वन में भी मैंने k&N का ही एयर फिल्टर इंस्टॉल करा था, तो मैं उसको वॉश करता था, यूज करता था, बहुत अच्छा सीमलेसली काम करता था वो। अब वो एयर फिल्टर को आप धो भी सकते हैं, सब कर सकते हैं, लेकिन उस पर आपको ऑयल जरूर लगाना है, बहुत हल्का सा ऑयल जो है वो लगता है, तो वो ऑयल आप लगा सकते हैं। k&N का ओरिजिनल ऑयल भी आता है, वो भी आप उस पर यूज कर सकते हैं। और मेरे पास k&N नहीं था तो जो हम घर में खाने वाला तेल जो यूज करते हैं, एडिबल ऑयल रहता है, उसको हम उस पर बहुत हल्की सी लेयर उस पर लगा सकते हैं ब्रश से या किसी चीज़ से। बहुत ज़्यादा ऑयल भरना नहीं है, वरना बहुत ज़्यादा डस्ट एक्यूमुलेट वहाँ पे हो जाएगी, और एक्यूमुलेट ज़्यादा होगी तो क्या एयर फिल्टर क्लॉग हो जाएगा। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो मैं अपने एक्सपीरियंस से आपके सामने शेयर कर देता हूँ। अब जब आप एयर फिल्टर अपनी मोटरसाइकिल में लगा लेते हैं हाई फ्लो का, तो इंजन जो है वो डिजाइन रहता है नॉर्मल एयर फिल्टर के साथ काम करने का, क्योंकि जो ईसीएम है उसकी जो ट्यूनिंग है, जो फ्यूलिंग है गाड़ी की, वो सेट है कि उतना ही फ्यूल इंजन के अंदर सप्लाई करना है, क्योंकि जब आप ज्यादा एयर इंजन के अंदर भेजेंगे तो उसमें ज्यादा फ्यूल की भी जरूरत पड़ेगी। तो फ्यूल इंजेक्शन मोटरसाइकिल्स में तो ये फायदा रहता है कि उसमें एयर फ्लो के सेंसर्स रहते हैं, तो एयर फ्लो का सेंसर ईसीएम को बता देगा कि भाई एयर जो है इंजन के अंदर ज्यादा जा रही है, अब कैसे जा रही है हमको नहीं पता, बंदे ने aftermarket air filter लगा दिया है, बगैर फिल्टर के चला रहा है, वो हमको मतलब नहीं है, बट इतना हमें पता है कि एयर जो है इंजन के अंदर ज़्यादा जा रही है और एयर ज़्यादा जाने की वजह से फ्यूल भी ईसीएम फ्यूलिंग भी बढ़ा देता है, तो फ्यूल भी ज़्यादा जाने लगता है, तो कंबशन जो है वो एफिशिएंटली होने लगता है। अब aftermarket air filter लगाने से पावर बढ़ती है या नहीं, तो पावर डेफिनेटली बढ़ती है aftermarket air filter लगाने से और माइलेज भी बढ़ जाता है। बहुत से लोग ये कहते हैं माइलेज गिरता है, बट माइलेज बढ़ जाता है अगर आप कोई लोकल या कॉपी air filter यूज ना कर रहे हो, क्योंकि कॉपी air filter में इंजन भी आपका डैमेज होगा, इंजन सीज हंड्रेड परसेंट आप कर देंगे अगर आप कॉपी air filter यूज कर रहे हैं। और कार्बोरेटेड मोटरसाइकिल्स में भी आप हंड्रेड परसेंट इंजन सीज कर सकते हैं, ये चाहे आप ओरिजिनल यूज करें चाहे कॉपी यूज करें, अनलेस एंड अनटिल आप उसे सही से ट्यून करें, क्योंकि कार्बोरेटर में खुद ब खुद सेंसर्स नहीं होते, खुद ब खुद ट्यूनिंग या फ्यूलिंग नहीं होती, तो आपको एयर फ्यूल मिक्सचर का रेशो सेट करना पड़ेगा। Aftermarket air filter लगाने के बाद आपको इंजन को फिर से ट्यून करना पड़ेगा। अगर आप कार्बोरेटेड व्हीकल में इंजन को ट्यून कर देते हैं तो वहां पर आपका परफॉर्मेंस जो है अच्छा बढ़ जाएगा, और फ्यूल इंजेक्टेड मोटरसाइकिल में अगर आप air filter aftermarket लगाते हैं तो वहां पर भी आपका परफॉर्मेंस और माइलेज अच्छा हो जाएगा। तो अगर आप हॉर्स पावर बढ़ा रहे हैं तो अच्छे से ही बढ़ाएं। तो इंजन को अगर आप सांस इधर से दे रहे हैं, हवा दे रहे हैं, तो उधर हवा छोड़ने के लिए भी उसको फ्री चाहिए बिल्कुल जगह, कि हवा जो जब मैं छोड़ूं, जो एग्जॉस्ट स्ट्रोक में मैं वापस ऊपर आऊं तो उधर एग्जॉस्ट गैसेस बहुत आसानी से बाहर फेंके इंजन के। तो वहां पर आपको इंजन को डीकैट करना पड़ेगा, कैटलिटिक कन्वर्टर हटाना पड़ेगा, जो कि मैं रिकमेंड नहीं करता, एनवायरनमेंट में पोल्यूशन करता है वो। कैटलिटिक कन्वर्टर हटाना पड़ेगा, एग्जॉस्ट जो है वो aftermarket लगाना पड़ेगा, फ्री फ्लो एग्जॉस्ट, बिल्कुल आसानी से आसानी से जो है पूरे इंजन सांस ले। जैसे हम लद्दाख जाते हैं तो हमें क्या है, सांस लेने में तो तकलीफ होती है पर हम छोड़ आसानी से देते हैं, तो ये नहीं होना है, हमें सांस अच्छे से लेना भी, खींचना भी तेज है और छोड़ना भी तेज है, तो उससे क्या है हमारा मेटाबॉलिज्म बढ़ जाएगा, इंजन की हॉर्स पावर बढ़ जाएगी, मेटाबॉलिज्म बढ़ जाएगा। तो उससे ये फायदा रहेगा आपका कि एयर खिंचेगी भी तेज और इंजन से निकलेगी भी तेज। तो aftermarket air filter जो है उसके साथ अगर आप फुल सिस्टम एग्जॉस्ट या फ्री फ्लो एग्जॉस्ट लगाते थे तो वो उस चीज को जो है कॉम्प्लीमेंट करेगा और आपके इंजन की हॉर्स पावर बढ़ जाएगी। अब इंजन सीज किस सिनेरियो में होता है ये भी मैं बता देता हूं आपको। अगर आप k&N की कॉपीज यूज कर रहे हैं, bmc की first copy second copy use कर रहे हैं, तो वो बिल्कुल भी यूज ना करें, बिल्कुल वो रिकमेंडेड air filters नहीं होते, उनकी कोई टेस्टिंग नहीं होती, कोई क्वालिटी कंट्रोल नहीं होता, कुछ भी नहीं होता, उसमें कितनी डस्ट इंजन के अंदर जा रही है आपको नहीं पता है, क्या अंदर हो रहा है कुछ भी आपको नहीं पता है। इसलिए बेहतर है कि जो ट्राइड एंड टेस्टेड जो मार्केट में है, k&N है, bmc है, मेरे हिसाब से तो सबसे बेस्ट मैं k&N ही यूज करा है मैंने, और मेरा एक्सपीरियंस k&N के साथ हमेशा से अच्छा रहा है। तो k&N use करिए आप, k&N recommend करता हूं मैं अगर आपको ये aftermarket air filter पर जाना है। Aftermarket air filter में आपको फायदा ये मिल जाता है कि आप क्लीन भी उसको कर सकते हैं। आपने एक बार पैसा इन्वेस्ट करा है दस बारह हजार किलोमीटर पे, आपको हर बार जो है OEMs की तरह उसको चेंज नहीं करना, आप क्लीन करिए, हालांकि वो बहुत महंगा आता है बट हाँ क्लीन कर सकते हैं, और वो आपको एयर फ्लो भी अच्छा देगा, एयर फ्लो भी रिस्ट्रिक्ट नहीं करेगा। तो जो पूरी चेन है अंदर की, एयर, एयर आने की, एयर जाने की, फ्यूल आने की, फ्यूल जाने की, एयर फ्यूल मिक्सचर पूरा बिगड़ जाता है। तो पहले आप aftermarket air filter fit करें, उसके बाद मोटरसाइकिल को ट्यून करें। तो कार्बोरेटेड मोटरसाइकिल की हो गई बात। अब अगर आप फ्यूल इंजेक्टेड मोटरसाइकिल में लगा रहे हैं तो आपकी फ्यूल इंजेक्टेड मोटरसाइकिल में भी ईसीएम रिफ्लैशिंग आपको कर देनी चाहिए, बट नहीं भी करते हैं तो चल जाता है, क्योंकि उसमें सेंसर्स के बेस पे फ्यूल जो है वो सप्लाई कर दिया जाता है। अब इसमें भी बहुत गहरा कुआं है, अगर हम नीचे जाएंगे तो इसमें क्लोज लूप क्लोज लूप फ्यूल इंजेक्शन और ओपन लूप फ्यूल इंजेक्शन आ जाता है। तो ओपन लूप में जो है O2 सेंसर्स नहीं होते, ओपन लूप में O2 sensor नहीं है तो वो बता नहीं पाएगा कि जो फ्यूल है वो सही से अंदर जल रहा है कि नहीं। बट हाँ, मोस्टली सिनेरियोज में अगर एयर फ्लो सेंसर है तो वो जो है फ्यूलिंग एडजस्ट कर देता है, और क्लोज लूप में तो बहुत ही शानदार तरीके से एडजस्ट हो जाती है, उसमें आपको रिफ्लैशिंग की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। बट हाँ, अगर आपको बहुत ही ज्यादा अच्छे से हॉर्स पावर बिल्कुल खींचना है, इंजन से पूरी एक्सट्रैक्ट करनी है पावर, तो उसमें जो है आप रिफ्लैशिंग डेफिनेटली करवा सकते हैं। तो वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने आपसे बोला था कि k&N के ओरिजिनल और फर्स्ट कॉपी में मैं आपको डिफरेंस बताऊंगा वीडियो के एंड में कि आपको उसे कैसे डिफरेंशिएट करना है कि आपने ओरिजिनल air filter लिया है या फिर आपको कॉपी दे दिया गया है। तो उसमें सबसे पहली चीज, आप फोटो में देखकर उसको डिफरेंशिएट नहीं कर सकते हैं कि कौन सा ओरिजिनल है, कौन सा लोकल है, कौन सा फर्स्ट कॉपी है। आपको उसे हाथ में पकड़ के पता चलेगा कि हाथ में पकड़ के जो k&N का ओरिजिनल air filter होगा उसका वेट आधा किलो से ज्यादा होगा। तो अगर आप उसे हाथ में पकड़ेंगे, ये मोस्टली मैं C B R six hundred R one का बता रहा हूं, लेकिन हाँ जो लोकल air filter है उसके कंपैरिजन में उसका वेट काफी भारी होगा। k&N का जो ओरिजिनल air filter होगा वो आपको हाथ में पकड़ते से ही पता चल जाएगा कि वो एक भारी भरकम सी चीज है, तो वो आपको पता चल जाएगा कि वो ओरिजिनल है। दूसरी चीज, उसका लोगो आपको चेक करना है k&N का कि लोगो बिल्कुल फिनिशिंग से उस पर डिजाइन होना चाहिए, बिल्कुल फिनिशिंग से अच्छे से, और लोगो बिल्कुल ओरिजिनलिटी के साथ जो है air filter पर होना चाहिए। दूसरी चीज, air filter पर मेड इन यूएसए जरूर लिखा होना चाहिए। मेड इन यूएसए लिखा होगा तो मतलब k&N का ओरिजिनल है। और k&N में ओरिजिनल लोकल में कभी-कभी उस पर भी लोकल पे भी मेड इन यूएसए आ सकता है लिखा हुआ, बट मोस्टली जो है आपको हाथ में पकड़ते से ही पता चल जाएगा कि जब एक भार है फिल्टर में तो मतलब वो ओरिजिनल है। I hope so ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर वीडियो हेल्पफुल रही हो तो लाइक जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करे बिना ना जाएं। So guys, thanks for watching, stay tuned till then, wait for my next upcoming interesting videos.